असलाम अलेक्म यहल्स आप कैसे हैं अमीदाय आप हरी यह से होंगे तो आज हम टॉपालोजी का लेक्षिन नबर वन में हम कमपैक्टनेस को स्टार्ट करने से पहले हमें कुछ आउट डेफिनेशन को देखना होगा कि कावर आफ सेट क्या होता है तो let x d be a matrix space जो है अगर x के किसी subset a की cover की अगर मैं बात करूँ तो उसके लिए जो है x के subset की एक ऐसी collection लेना होगी कि अगर हम इन subset की union करें तो set a जो है इसमें contain हो जाए तो फिर ऐसी collection of subsets को जो है a का cover set कहेंगे तो मैंने यहां पर लिखा हुआ है देख लेते हैं let x d be a matrix space जो है family of the subsets से g lambda जो है lambda बिलांग करते है i से i हमारे पास एक interval है इसको index interval भी कहते है यह finite भी हो सकता है infinite भी हो सकता है and x is called cover of any subset a of x जो है if a is contained जो है a union of family of subsets जो है family of subsets में collection of subsets जो है then family जो है g lambda बिलांग करते है i is called cover of subset a of x जो है यह तो x के subset के cover की बात पहले हमने की अगर हमने itself x का cover find करना हो फिर हमें एक ऐसी जो है family of subsets लेना होगा जिसकी हम union करें तो वो x के बराबर हो then family जो है g lambda lambda बिलांग करते है i से is called cover of x जो है तो आगे हम देखते हैं कि open cover क्या होता है if family जो है g lambda lambda बिलांग करते है i से be cover of subset a of x जो है तो then the family जो है g lambda lambda बिलांग करते है i से is called open cover of subset a of x जो है जो है यह हमारे पास family g lambda lambda बिलांग करते है i से जो है कब open cover कहलाएगा कि अगर हमारे पास जो है each g lambda जो है x में open हो यह समुराद ही है कि जो हम family लेते हैं collection of subset लेते हैं अगर हर subset x में जो open होगा तो फिर ऐसी family को हम कहेंगे कि यह subset 1 जो है open cover है या x का open cover है तो अगर हम definition sub cover of set देखते हैं the family of the sub family of the family g lambda अब हमने sub cover को जब define करना है तो हमने उस family का एक sub family लेनी है तो यहाँ पर पहले हमने family ली थी g lambda lambda बिलांडा बिलांडा बिलांग करते हैं i से तो अब हम इसकी एक sub family लेंगे say g lambda lambda बिलांडा बिलांग करता है i star या इंटर्वाल को हमने चेंज कर दिया फार इंटर्वाल में हमारे पास जो है lambda 1 lambda 2 up to so on lambda 10 तक या नि फार इंटर्वाल में कह रहा हूं कि अगर lambda 10 तक इस interval में points हैं तो इसमें मैं कहता हूं कि i star जो इंटर्वाल है इसमें मैं कहता हूं कि इसमें lambda 1 lambda 2 up to so on lambda 5 points इसमें हैं तो फिर हम इसको कहेंगे इसका मतलब है कि i जो है contain करता है in the union of family of the sub family of the subsets तो देन जी lambda lambda बिलांकर जासे i star कि इस फिनाइट अगर हमारे पास ये interval जो i star हो ये अगर finite होता है तो फिर हम कहेंगे कि ये जो sub cover है ये finite है is called finite sub cover of subset a of x तो अब तक हमने तीन definition को देखें cover of set क्या होता है open cover क्या होता है and sub cover of set क्या होता है अब हम इसके कुछ example के जरीए इसको and definition को समझने के कोशिश करते हैं example number one में हमारे पास है के let x equal to r be usual metric space जो है सामने ये show करना show that करना है कि एक family जो है gn जो है equal to minus n to n जो है ये n विलांग करता है set of natural number ये is an open cover of usual metric जो है r जो है जिसके solution की तरफ आते हैं तो अगर हम इस family के member देखें तो कुछ इस चकल में होंगे जब क्यूंकि n में हमारा natural number से बिलांग करता है तो n मैं अगर 1 रखूंगा यहाँ पर तो ये minus 1 से 1 तक आएगा और है ये एक open interval अगर n की वेज़े 2 रखूंगा तो ये minus 2 से 2 तक आएगा और आपके so on ये negative infinity से infinity तक आएगा अब हमने क्या करना है इस collection की हमने union लेनी है जब मैंने इस collection की union लेनी तो ये exactly set of real number बन जाता है तो इस से मुराज क्या हुआ क्योंकि हर्म इसका जो सब सेट्स है वो एक open है इन real number और में minus 1 और 1 जो है real number और का क्या है एक open subset है तो hence जो f is in open cover of और जो है second part में जो है कि एक और family है h n जो है f star equal to h n equal to minus 2 n to 2 n जो है where n बिलांग करता है natural number से is an open cover of r जो है और आगे हम ने ये भी show करना है कि ये f जो है is a sub cover of f star solution की तरफ आते हैं अगर हम इसके member देखें family के तो वो कुछ ऐसी आएंगे अगर मैं यहाँ पर n की value of 1 रखता हूं तो यह आएगा minus 2 से 2 तक n की value of 2 रखता हूं तो minus 4 से 4 तक और up to 1 यह आएगा negative infinity से infinity तक अगर हम इस collection की subsets यह रियल नमबर और के यह सबसेट्स हैं इनकी मैं union लोग तो वो exactly set up और यह नमबर बन जाता है actually हम अगर देखें F star जो है F जो है उपर family जो हम ने ली है यह F star का एक sub family है क्यों क्यों क्योंकि यहां पर interval minus 1 से 1 तक यह सारा का सारा आ जाता है minus 2 से 2 ता और आगे minus 2 से 2 वादा जो open interval है यह वो इस interval में आ जाता है minus 4 से 4 ता तो यह F star की एक sub family है तो F क्योंकि itself हमारे पास किया है उसका और यह setup real number का open cover है तो इस से यह थाबित हुआ कि F जो है हमारे पास जो है is an open cover of R and F is a sub family of F star जो है and F is open cover of R तो हैंस F is an sub cover of R note कि F is an infinite जो है F is an infinite finite sub cover of R जो no finite sub cover of R exist यह बड़ी important बात है set of real number का कोई finite sub cover नहीं होता तो example number 2 की तरफ हम आते हैं show that करना है कि open interval with usual metric जो है space जो है R जो है has no finite sub cover जो है तो यह set of real number का एक sub set है 0 1 और हमने यह show करना है कि इसका finite sub cover नहीं है solution की तरफ आते हैं family of open interval 1 by n जो है से 1 और n हमारे पास किया है 2, 3, up to so, 1 तो इसके अगर member इस family के member की अगर हम बात करें तो वो को इस चक्कल के होंगे यहाँ पर जब मैं n की वे यह 2 रखूंगा तो 1 by 2 से 1 आएगा फिर 1 by 3 से 1 आएगा अगर हम इनकी union कर लें तो यह वही exactly हमारे पास interval बनता है 0, 1 जो तो देर्फोर 1 by n से 1 जो है आएगर n इक्वाल 2, 3, up to so on इस अपन कावर आफ अपन इंटर्वाल 0, 1 जो है बट नो finite जो है sub family हम इस family कोई ऐसी finite family नहीं ले सकते हैं जैसके हम union करें तो इस मत प्रपया दो झाल